हिंदू धर्म में किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले भगवान गणेश जी की आराधना सबसे पहले की जाती है। कोई भी प्रमुख व्रत, त्योहार या अनुष्ठान बिना भगवान गणेश की आराधना के नहीं किया जाता। सभी देवी देवता में प्रथम पूजनीय गणपति जी हैं। विदिशा के पास बेस नगर में एक प्राचीन गणेश जी की मनमोहक और अनूठी प्रतिमा है। यह प्रतिमा डेढ़ सौ साल पुरानी है। इस मंदिर के जीर्णोद्धार करते समय प्रतिमा का मुख सड़क की ओर करने का प्रयास किया गया था, लेकिन सफलता नहीं मिली। गहराई में खोदने के बाद उस चट्टान का छोर नहीं मिला जिस पर यह प्रतिमा स्थापित है। इससे अंदाज लगाया जा सकता है कि यह प्रतिमा स्थापित नहीं की गई है, बल्कि यही से एक चट्टान पर उकेरी गई है। इसकी बनावट और प्रतिमा का मस्तक ही अपनी प्राचीन शैली का प्रमाण खुद देता है। दादा, आपका नाम?
जालम सिंह।
तो इस मूर्ति के बारे में बताएंगे आप?
हाँ बताएं।
बताइए।
डेढ़ सौ साल पुरानी है और खोजोगा तो छुट्टा नहीं मिलो।
हाँ, अच्छा, कब खोदा गया था इसको?
हाँ, अरे बहुत साल पुराने हो गए वो तो।
अच्छा, तो आपने देखा था क्या?
हाँ नहीं लगी थी प्रातः बाबा आपकी जब नहीं मिलो, नहीं मिला।
अच्छा, तो इसका छोर नहीं मिला था मूर्ति का। आपका नाम?
गिरजाबाई।
अच्छा, तो इस मंदिर के बारे में थोड़ा बताएंगे, कितना पुराना मंदिर है?
डेढ़ सौ साल पुराना मंदिर है।
भैया ब्रजेश गुर्जर,
आपका नाम? अच्छा, तो ये मंदिर कितना पुराना है?
ये डेढ़ सौ साल पुराना मंदिर है। ये हमने भी सुना है, हम तो छोटे छोटे थे जब ये मंदिर की खुदाई कभी भई होगी तो ये इसका छोड़ नहीं मिला और ये सतीश बाबू जी ने बनवाया है। हम छोटे थे जब ठाकुर सिंह मोहर सिंह जब एम एल ए थे, जब शिवराज सिंह ने यहीं से पद यात्रा चालू करी थी।